नमस्कार दोस्तों, Imperial Agro Classes के online platform पर एक बार फिट से आप सभी का हर्दिक स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं कि आपका जो जेट का exam है उसके 10 दिन पहले आपको किस तरीके से पढ़ाई करनी है और किस तरीके से आप एक smart study करके अच्छे से अच्छे नमबर ला सकते हैं क्योंकि अधिकतर जो topers student होते हैं वो इसी तरीके से पढ़ते हैं तो वो ही formula में आपको आज बताने वाला हूँ अगर वीडियो पसंद आये तो प्लीज वीडियो को like करना और प्लीज इस चैनल को subscribe कर लेजे ताकि इसी प्रकार की important वीडियो के notification आपको समय समय पर मिलते रहें सबसे पहले मैं फिर से आपको repeat कर देता हूँ 8 अगस्त के दिन आपका exam होना है अभी तक ऐसी कोई information नहीं आई है जिससे आपका exam postpone होने की बात कहीं जा रही है तो इस चीज का ध्यान रखे कि 8 अगस्त को आपका exam होना है अब हम बात करते हैं कि 10 दिन की रणीती या 10 दिन में हमें क्या करना है देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दू कि सफलता का कोई shortcut ने होता मेहनत तो आपको करने ही पड़ेगी लेकिन अब 10 दिन में आ जादा से जादा syllabus को cover कर सकते हैं या किस तरीके से आप जादा नबर ला सकते हैं उसके लिए सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखनी है कि आपको जादा से जादा क्या करना है रिवीजन करना है जो चीज़ें आपने पड़ ली है अभी तक उन चीजों को पड़ना है नई चीज या नई टोपिक अब आपको नहीं पढ़ना है क्योंकि अब आप पढ़ भी लोगे तो आपका रिविजन नहीं हो पाएगा। दूसरी चीज यह है कि जो पुराने पेपर सेट हैं उन पुराने पेपर सेट को आपको अच्छे तरीके से निकालना है। तो selection के chances बहुत कम हो जाते हैं। क्योंकि agriculture के अंदर student अधिकतर ऐसे मिलते हैं जो लगबक 40 में से 40 questions सही करने की काबियत रखते हैं। इसलिए आपको agriculture में सबसे ज़्यादा questions को solve करना है और number को achieve करना है। फिर आपको सबसे ज़्यादा क्या सीच का ध्यान रखना है। जाता से ज़्यादा revision करने के साथ सब आप examination hall में बैठो तो examination hall में आपको minus या negative marking नहीं करनी है। आपको गलत सवाल नहीं करने है। यह very important चीज़ है ध्यान रखना में फिर से बता देता हूं कि government seat के लिए 19 में से एक प्रति एक बच्चे का selection होगा और private seat के लिए 5 में से प्रति एक बच्चे का selection हो जाएगा। इसलिए minus marking नहीं करनी है। तो उमीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि इन 10 दिनों में आपको कैसे पढ़ना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मीना बूले। Thank you